Hello students, one school student app को आपको कैसे यूज़ करना है वो इस वीडियो में हम देखेंगे। तो सबसे पहले आप अपने एस आर एन और डेट ऑफ बर्थ से यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। एस आर एन होता है स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आपको पता ही होगी। तो आप अपने एस आर एन और डेट ऑफ बर्थ से सबसे पहले लॉगिन कर लें। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। टैब में अगर आपको लॉगिन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस ऐप को डाउनलोड करें और वर्जन 2.5.3 डाउनलोड करें। उसके बाद लॉगिन करें, आपका लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा, जिसमें सबसे पहले आपको आपका नाम, उसके बाद आपका एस आर एन, उसके बाद आपकी क्लास और सेक्शन नज़र आएगा। साथ ही साइड में जो है कुछ आपको आपके पॉइंट्स नज़र आएंगे जो आप अर्न करोगे होमवर्क करने के बाद। यहाँ पर आपको लिखा हुआ आएगा how to become an e-adhigam student. तो आप पढ़ सकते हैं E-adhigam Student बनने के लिए आपको क्या करना होगा। Use tablet for one hour per subject. हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको इस टैबलेट को वन आवर तक जो है वो चला कर रखना पड़ेगा। उसके बाद दो रेमेडियल टेस्ट आपको करने होंगे। रेमेडियल टेस्ट कहाँ पर आते हैं वो मैं आपको बताऊंगा आगे वीडियो में। और उसके बाद अटैम्प्ट टू होमवर्क पर सब्जेक्ट, दो होमवर्क आपको अटैम्प्ट करने हैं जो होमवर्क आपको टीचर की तरफ से भेजे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपकी प्रोग्रेस रिपोर्ट शो होगी। इस प्रोग्रेस रिपोर्ट में अभी ये ज़ीरो मिनट्स दिखा रहा है, ज़ीरो डायग्नोस्टिक टेस्ट और zero four, zero out of four remedial test and zero out of four homework show कर रहे हैं। तो ये सब आपके कंप्लीट होंगे। अभी ये जो रिपोर्ट आपको दिखाता है, अभी ये मान लो आज सैटरडे है तो ये रिपोर्ट दिखा रहा है आपको पिछले वीक की। पिछले वीक का मतलब है कि इससे पिछला जो वीक था वहाँ पर आपने मंडे से सैटरडे तक जो भी किया था वो यहाँ पर दिखा रहा है। अभी आज सैटरडे है और मंडे से लेके सैटरडे तक इस वीक में जो आप करोगे वो नेक्स्ट मंडे से लेके सैटरडे तक वो दिखाएगा। तो यानी कि कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो आपकी प्रोग्रेस दिखाई जाती है, जैसा कि लिखा भी गया है योर प्रोग्रेस लास्ट वीक, तो पिछले वीक की ही आपको प्रोग्रेस दिखाता है और वीक जो कंसिडर होता है वो मंडे से लेके जो है आपका सैटरडे या संडे तक का कंसिडर होता है। तो होम के ऊपर यही है आपके पास। नीचे आओगे तो स्टार्ट लर्निंग, जैसे हम स्टार्ट लर्निंग पे क्लिक करेंगे तो आप सेकंड टैब पर चले जाओगे। यहाँ पर क्लिक कर लो या यहाँ पर लर्न पे क्लिक कर लो, दोनों एक ही बात है। तो जैसे आप स्टार्ट लर्निंग पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पर आपके सब्जेक्ट नज़र आ जाएंगे। तो सबसे पहले इंग्लिश है, फिर हिंदी है, फिजिक्स है, बायोलॉजी है, मैथमेटिक्स है। जैसी आपकी स्ट्रीम होगी वैसे ही आपको सब्जेक्ट यहाँ पर शो होंगे। अगर आप आर्ट के तो आप, आपको आर्ट के सब्जेक्ट, कॉमर्स हो तो कॉमर्स के सब्जेक्ट यहाँ पर शो होंगे।
अभी आपको करना क्या है, आपको होमवर्क कहाँ पर मिलेगा जो टीचर के द्वारा भेजा गया है, तो उसके दो ऑप्शन हैं। सबसे पहले एक तो आप यहाँ नोटिफिकेशन में जाकर यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। फॉर एग्जांपल देखो, अभी टेन मिनट पहले ही मैंने एक होमवर्क भेजा था बच्चे के पास, वो पहुँच गया है। New homework is available for physics motion in straight line. एक तो आप यहीं पर क्लिक करके होमवर्क की तरफ प्रोसीड कर सकते हो। दूसरा तरीका भी है यहाँ पर, तो हम यहीं से प्रोसीड कर लेते हैं, होमवर्क पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप होमवर्क पे क्लिक करोगे, आप डायरेक्टली इस चैप्टर जो कि मोशन इन स्ट्रेट लाइन है वहाँ पर पहुँच जाओगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आएगा होमवर्क फिजिक्स फाइव, ये मैंने टाइटल दिया हुआ है होमवर्क भेजते हुए, और डू दिस टेस्ट, आप इस पर क्लिक करोगे डू दिस टेस्ट पे, और जैसे ही आप डू दिस टेस्ट पे क्लिक करोगे आपके सामने टाइम आ जाएगा, फाइव क्वेश्चन है और ट्वेंटी सिक्स मिनट है। आप क्लिक करोगे I am ready start, तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्वेश्चंस आएंगे, इजी क्वेश्चंस आते हैं, ऑप्शनल इजी क्वेश्चंस हैं, आप इसको अटैम्प्ट करेंगे और एंड टेस्ट करेंगे। तो in which of the following state does the body possess kinetic energy, तो मोशन के अंदर ही होती है। उसके बाद which of the following type of motion can be used for describing the motion of a car on a straight road, तो इसके लिए आप जो है रेक्टिलिनियर मोशन जो है वही चूज़ कर सकते हो स्ट्रेट लाइन के लिए। After that which of the following type of motion can not be describe can not describe the motion of a clock hands. वो इस जैसे जो क्लॉक हैंड्स की जो होती है वो सर्कुलर होती है। Which of the following can possibly act on a body moving in a straight line, which force can possibly act on a body moving in a straight line, tangential force, frictional force, centrifugal force, centripetal force. तो दैट इज फ्रिक्शनल फोर्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what kind of motion is rectilinear motion, तो वन डायमेंशन होता है रेक्टिलिनियर मोशन। तो इस तरीके से मैंने सभी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए। उसके बाद येस एंड टेस्ट, तो एंड टेस्ट पे आप क्लिक करोगे आपको आपका स्कोर नज़र आएगा। तो जो भी स्कोर होगा वो यहाँ पर आपका नज़र आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। एंड इसके बाद अभी आपका काम ख़त्म नहीं हुआ है। इसके बाद आपको कहाँ क्लिक करना है, बिगन रेमेडियल। आप ये देख पा रहे हो बिगन रेमेडियल, इस पर भी क्लिक करना है क्योंकि E-adhigam Student बनने के लिए आपको दो होमवर्क करने हैं और दो रेमेडियल टेस्ट भी करने हैं। तो बिगन रेमेडियल टेस्ट पे आप क्लिक करोगे, जैसे इस पर आप क्लिक करोगे आप इस वीडियो के नीचे आओगे, जैसे ही नीचे आओगे तो आप देखोगे टेक रेमेडियल टेस्ट, तो आप इस पर क्लिक करोगे टेक रेमेडियल टेस्ट पे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे रेमेडियल टेस्ट पे, आपके सामने एक टेस्ट खुल जाएगा, I am ready start. फिर आप इस पर क्लिक करोगे, उसके बाद रैंडमली क्वेश्चन आएंगे। मैं अभी पढ़ के नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, रैंडमली हम सेलेक्ट कर लेते हैं इसको। तो मैं रैंडमली सेलेक्ट कर रहा हूँ बिना पढ़े ही, ठीक है ना, ताकि कुछ भी हो। तो इसको आप जो है next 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 करके ना, मतलब आप अटैम्प्ट करना, नेक्स्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इसको प्रॉपरली अटैम्प्ट करना, जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे अटैम्प्ट करने के बाद आप टेस्ट को एंड कर सकते हैं, एंड टेस्ट, यस।
तो जैसे ही आप ये टेस्ट करोगे, जो भी आपका स्कोर होगा, तो मैंने कोई खास अटैम्प्ट नहीं किया, जीरो स्कोर आया है, कोई बात नहीं। मेरा मकसद आपको प्रोसेस समझाना कि आपको करना कैसे है, वरना आप पढ़ के करना, और कंटेंट काफ़ी अच्छा है इस जो टेस्ट का है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे व्यू, यहाँ पर आप इसके आंसर भी देख पाओगे कि क्या क्या आंसर होने थे। हमने तो अटैम्प्ट ही नहीं किए पढ़ के। तो बैक करोगे तो आप यहाँ पर देख पाओगे आपका टेस्ट हुआ है या नहीं, तो यहाँ देख पाओगे रेमेडियल टेस्ट वन, तो ये एक टेस्ट भी आपका हो गया है। तो इस तरीके से आप अपने होमवर्क को भी कर सकते हो और साथ साथ जो है रेमेडियल टेस्ट भी उसी होमवर्क के साथ जो अटैच है वो कर सकते हो। अगेन मैं बैक जा रहा हूँ। बैक जाने के बाद मैं आपको अगेन लर्न, अगर आपको होमवर्क के अलावा कुछ पढ़ना है तो आप यहाँ पर लर्न पे क्लिक करें। लर्न पे क्लिक करने के बाद ऐसे आप अपना सब्जेक्ट चूज़ करें, जैसे फिजिक्स है, और फिजिक्स चूज़ करने के बाद मान लो कोई आप चैप्टर पढ़ना चाहते हो यूनिट एंड मेजरमेंट, इस पर क्लिक कर लें। यहाँ पर आपको पढ़ने के लिए क्या बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, जैसे रीड कंप्लीट चैप्टर बुक, तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, आपके पास पूरे चैप्टर की बुक जो है वो ओपन हो जाएगी। तो एन सी ई आर टी की बुक इन्होंने लगाई हुई है, पूरी की पूरी बुक एन सी ई आर टी की लगाई हुई है, और ये चैप्टर लगाया हुआ है यूनिट एंड मेजरमेंट का, वो आप यहाँ से पढ़ सकते हो। दूसरा, अगर आप इसकी वीडियो देखना चाहते हो, complete watch complete chapter video, तो वो यहाँ से आप वीडियो भी देख सकते हो। कंप्लीट चैप्टर की वीडियो आप यहाँ पर अवेलेबल है आपको, तो यहाँ से आप वीडियो देख सकते हो। उसके बाद इसके अलावा अगर आप सी your result, अगर आपने कोई होमवर्क किया हुआ है तो आपका यहाँ पर रिजल्ट भी नज़र आएगा। फिर बैक कर लेते हैं। और कोई होमवर्क पेंडिंग है, जैसे ये एक होमवर्क पेंडिंग है इनकम्प्लीट, यहाँ से आप होमवर्क कर सकते हो। और अगर रेमेडियल वर्क करना है आपने तो यहाँ से होमवर्क कर सकते हो, जो भी होमवर्क होगा आपको यहाँ पर शो होगा। और रेमेडियल टेस्ट जो है आप यहाँ से कर सकते हो, या फिर आप होमवर्क कंप्लीट करोगे उसके बाद भी ऑप्शन आएगा रेमेडियल टेस्ट का। रेमेडियल टेस्ट पे जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप नीचे से टेक रेमेडियल टेस्ट। तो इस तरीके से आप किसी भी सब्जेक्ट का जो है आपको बुक पढ़नी है तो बुक पढ़ सकते हो, चैप्टर एन सी ई आर टी का वीडियो देखनी वीडियो देख सकते हो, होमवर्क करना है तो यहाँ से आप होमवर्क कर सकते हो। तो ऐसे आप अपना होमवर्क जो है कंप्लीट कर सकते हो। दोबारा आपको बैक जाना है तो बैक जाने के लिए आप इस एरो पे क्लिक करें और यहाँ से आप होम पे आके अपनी प्रोग्रेस वगैरह चेक कर सकते हो। So thank you very much video को देखने के लिए, और आप सभी अपना होमवर्क कंप्लीट करें ताकि आप E-adhigam Student बन पाएँ। Thank you very much.